महिला सशक्तिकरण की एक तस्वीर ये भी है कि आज बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हैं जिन्हें मौका मिलेगा नई संसद का हिस्सा और उस ऐतिहासिक पल का हिस्सा बनने का, जिस समय इसकी शुरुआत होगी। बहुत सारी ऐसी महिलाएँ इस समय हम मीनाक्षी लेखी जी के घर पर हैं, जहाँ पर सब इकट्ठा हुई हैं। आज कितना बड़ा दिन है और इस मौके का इंतजार है।
देखिए, अगर आप बड़े दिन की बात करें तो ये एक बड़ा दिन, एक ऐतिहासिक दिन है जो इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा। अगर महिला सशक्तिकरण के लिए किसी ने कार्य किया है तो वो हमारे आदरणीय यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने किया है। देखिए, वो जो आरक्षण महिलाओं के लिए तैंतीस परसेंट का आरक्षण बिल ला रहे हैं, तो ये उसी का एक उदाहरण है जो किसी भी सरकार के टाइम में नहीं हुआ, सिर्फ भाजपा के टाइम में हुआ और वो मोदी जी लेकर आ रहे हैं। और देखिए, यहाँ पर बहनें उस इस चीज़ को लेके इतनी एक्साइटेड, इतनी मतलब उत्साहित हैं वहाँ जाने के लिए कि यहाँ पर देखिए सब एकत्रित हो रही हैं, सर्दी गर्मी ऐसी कोई चीज़ की परवाह नहीं है और सब अपने नए parliament को देखना चाहते हैं, जो भारत का नया parliament आदरणीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में आज आ, सब लोग वहाँ पर उपस्थित रहेंगे।
देखिए, उत्साह देखते ही बनता है।
महिलाएं।
आज कितना बड़ा दिन है, क्या तैयारी ज्यादा बाकी दिनों से?
देखिए, आप यहाँ पर आए, आपको लग ही रहा होगा कि कितनी बड़ी तैयारी है। सब चकला बेलन छोड़कर यहाँ खड़े हैं आज, किचन छोड़कर आज नौ बजे यहाँ पर आकर खड़े हो, क्योंकि बहुत खुशी है हमें। आज देखिए, इतिहास के पन्नों पे लिखने वाला एक अध्याय बनने वाला है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने ही सोचा है सिर्फ महिलाओं के बारे में। पिछली सरकारें आई, मनमोहन सिंह की सरकार आई, ये जो बिल था राज्यसभा में आया लेकिन लोकसभा में भी नहीं आ पाया, उसको लंबित कर दिया गया। लेकिन जब मोदी सरकार है, आप देखिए चुनाव में भी ज़्यादा महिलाएं होती हैं और केंद्र में भी हमारी महिलाएं बैठी हैं, तो ये एक हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे समय में ऐसा कुछ होने वाला है जो इतिहास के पन्नों पर लिखे जाने वाला है।
अच्छा, ये लगता है कि ये पहले भी हो सकता था, थोड़ी देर हो गई।
माननीय प्रधानमंत्री जी का पहले तो मैं बहुत बहुत आभार और धन्यवाद कहूँगी जो इतने समय से ये पेंडिंग बिल था जो उन्होंने हम महिलाओं को देखते हुए आगे लेकर आए। और ये आपने कहा कि पहले भी हो सकता था, हो सकता था, बट मोदी है तो मुमकिन है, इसीलिए कहा जाता है।
कितना
आज बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज से पहले parliament में जस्ट एक उसके लिए जाते थे, लेकिन आज जो हम जा रहे हैं, महिला आरक्षण बिल आ रहा है और मोदी जी महिलाओं के लिए इतना सोच रहे हैं, महिलाओं के लिए इतनी योजनाएँ बनाई हैं, महिलाओं के लिए सोच के महिलाओं को इतना आगे बढ़ने पे उत्साह बढ़ाया है। आज महिला सक्षम है मोदी जी की वजह से, क्योंकि इतनी स्कीम्स उन्होंने दी है।
आपको क्या लगता है घर से आगे बढ़ने का मौका ज्यादा मिल रहा है?
घर से आगे बढ़ने के लिए तो महिला हमेशा निकली पड़ी है और आज गणेश चतुर्थी है, ठीक है, और श्री राम जी जो उतर के खुद मोदी जी के रूप में यहाँ पर आए हैं, तो ये तो संभव होना था। आपका सवाल है कि ये पहले क्यों नहीं हो पाया। श्री राम हमारे धरती पे हमेशा थे, आज तक किसने मानता दी? सिर्फ मोदी गवर्नमेंट ने इसको मानता दी। और अगर श्री राम जी आगे रहे हैं तो सीता जी कहाँ पीछे रह जाएँगी? तो सीता के रूप में महिलाओं का जो आज बिल आ रहा है, वो सीता के रूप में यहाँ पर स्थापित होने जा रहा है।
बड़ी बात ये और एक बड़ा दिन, क्योंकि जहाँ पर एक साथ सब महिलाएं इकट्ठा हुई हैं, आज कितना बड़ा दिन आपको गर्व
बहुत बड़ा दिन है। सबसे पहले तो हम अपने विघ्न बाधा को दूर करने वाले गणपति जी का शुभकामनाएं देते हैं गणपति उत्सव का। और मोदी जी महिलाओं के लिए साक्षात भगवान के रूप में आए हैं। हम नारी जन्म से ही संघर्षशील होते हैं और ये आरक्षण बिल बरसों से पेंडिंग चलता रहा। मैं भी एक एंटरप्रेन्योर हूँ और मतलब हर जगह हमारा संघर्ष सबसे प्रथम कदम में रहता है। तो इसके लिए हम मोदी जी को धन्यवाद करते हैं, पूरे देशवासी महिलाओं को धन्यवाद करते हैं।
आपका क्या कहना है?
मैं मतलब बयान नहीं कर पा रही हूँ कि इतनी खुशी हो रही है कि हम जो वुमेन फाइट कर रहे हैं, एक प्रधानमंत्री महिलाओं के लिए इम्पोर्टेंस दे के जब से वो आए हैं, कोई ना कोई छोटी ना छोटी महिलाओं के लिए जो स्कीम्स लेकर आए हैं, उसमें आज ये बहुत बड़ा मोहर लगने वाला है। तैंतीस परसेंट पार्लियामेंट्री में जब पार्लियामेंट्रियंस होंगे तो आप सोचो सेंसिटिव बिल्स जो महिलाओं के प्रति नहीं, जो सेंसिटिव बिल्स हैं महिलाओं के प्रति, वो हमारे पार्लियामेंट आगे करेंगी।
मैं आज मोदी जी को बहुत बड़ा धन्यवाद देना चाहती हूँ कि जो मोदी जी हैं वो महिलाओं के लिए सोचते हैं। शौच के लिए उन्होंने बनवाया शौचालय तो उन्होंने मोदी जी ने सोचा। सुकन्या योजना सोचा तो उन्होंने महिलाओं के लिए सोचा। आज मैं मोदी जी को इतने मतलब खुशी का पर्व जैसे बन रहा है कि आज गणेश चतुर्थी भी है, सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मोदी जी हैं जो जिन्होंने राम के बारे में भी सोचा, उन्होंने मंदिर का निर्माण।
आज आप संसद जा रही हैं, आपके लिए कितना बड़ा दिन है वहां पर खड़े होकर उस पल को देखना, महसूस करना?
आ, ये तो हिस्ट्री है एक्चुअली एंड क्या करें, तो मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो हम आज वहाँ जा रहे हैं और हम इस एक
हम हम ऐतिहासिक दिन है और हम लोग विटनेस होने वाले हैं उसका तो।
ऐतिहासिक दिन ही है हमारे लिए बहुत तो।
बहुत सारी भावनाएं जुड़ी रहती हैं और इन भावनाओं के साथ ही आज का दिन यादगार बनने वाला है इन महिलाओं के लिए। कैमरा पर्सन हेमंत सूद के साथ मनोज्ञा लोईवाल, दिल्ली, ABP News.